क्या खाना क्या नहीं खाना स्वास्थ्य के लिए, वो मैं आपको सुनाता हूं। गौर से सुनो। वैसे तो है हमारी तड़पति काठियावाड़ी भाषा में, बाकी मैं आपको समझाऊंगा वो क्या क्या रहा है। पहले मैं सुनाऊं फिर समझाऊं और कह क्या रहा है। आंखें त्रिफला, आंखें त्रिफला, दाते लूण, पेट न भरવું चारे कोर। आंखें त्रिफला, दाते लूण, पेट न भरવું चारे कोर। જમીને ડાબે પડખે સુવે, તેનો રોગ રણમાં રૂવે। ભોંય પથારી જે કરે, લોઢે ઢેબરે ખાય। સૂરજ ખાય અને ચાંદ પીવે, સૂરજ ખાય ચાંદ પીવે, તેનો રોગ રણમાં રૂવે। તાજું ખાય વખતસર સુવે, તેનો રોગ ઘર ઘર રૂવે। समझ में आई कुछ बात? सुनाता हूं। रात को तांबे के पात्र में एक ग्लास पानी, ज्यादा चाहिए तो दो ग्लास, इसमें त्रिफला का चूर्ण थोड़ा सा इसमें डाल दो और सुबह इसको छान कर वो पानी जो है ना त्रिफला का, आंख को साफ करो। चश्मा भी होगा तो भी उतर जाएगा महाराज, त्रिफला में ताकत है। वो पानी से आंख को साफ करो सुबह उठकर। त्रिफला ना हो तो कम से कम वो तांबे का पानी जो है ना, इससे आंख साफ कर लो। तो आंखें त्रिफला और दांते लूण का अर्थ होता है नमक। सुबह और शाम दांत जो है मसूड़ों के साथ सिर्फ नमक लगाओ, और वो भी समुद्र का हो तो बहुत बढ़िया। ये आयोडाइज्ड है ना वो मत लगाओ, समुद्र का मिल जाएगा। आप अच्छे कोई पंसारी के दुकान में जाओ तो वहां से आपको मिलेगा। हाँ, वो दांत इसको लगाओ ना मसूड़ा में कभी सड़न आएगी और ना दांत आपका गिरेगा, पैंतीस से पैंतीस रहेगा बुढ़ापे तक। तो आंखें त्रिफला, दांते लूण और पेट न भरवू चारों ओर। जहां तहां खाने का नहीं है माई, जहां तहां नहीं खाना चाहिए। हाँ, जमीन ने डाबे पड़खे सुए। खाना खाने के बाद ये बाइना है ना, करवट आपकी यहां होनी चाहिए। इसका कारण ये है, आपका हृदय जो है ना, हार्ट जिसको कहते हैं, वो ऐसे ऐसे है और यहां से दो तीन नलियां निकलती हैं, इसमें बीच वाली जो है ना सबसे बड़ी, इसका नाम है एओटा, और ये झुकती है लेफ्ट हैंड साइड में बाईं ने। तो ऐसे सुओगे ना तो खून का संचार होने में हृदय को ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ज्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ेगी। तो खाना खाकर लेफ्ट हैंड साइड में सोना चाहिए, राइट में ना सोए। राइट में सोओगे तो उल्टा हो जाएगा।
गुरुत्वाकर्षण से विपरीत हो जाएगा, तो उसको खून को संचार करने में हृदय को दुगना काम करना पड़ेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में जाकर आपको जिस जो आदमी सोता है उसका जो रोग है वो घर घर जाकर रोता है, मतलब उसको रोग नहीं होता है। भोई पथारी सुए माने जमीन के ऊपर सोना, उसका शरीर कैसे होता है? बोले वज्र समान, वज्र समान उसका शरीर होता है। जिन लोगों को कमर में दर्द होता है भाई, बराबर ना, एल फाइव में तकलीफ हो गई, एल फाइव एल फोर, इसी में कमर में जो दर्द होती है, नीचे ही सोना चाहिए महाराज। हाँ, वज-, हनुमान जी, हनुमान जी का नाम आप लोग बजरंगबली बोलते हो ना, बजरंग जैसे शब्द है ही नहीं, ये संस्कृत शब्द का अपभ्रंश हुआ है। उनका अंग जो वज्रांगी, जिसका अंग वज्र समान लोहे जैसा है, तो वज्रांगी का हमने कर दिया बजरंग। बजरंग शब्द है ही नहीं, उसका नाम है वज्रांगी, जिसका शरीर वज्र समान है। सूरज खाए और चांद पीवे, मतलब सूरज जब तक आकाश में तब तक खाओ, और एक बार सूरज अस्त हो गया और अंधेरा हो गया तो सिर्फ पीना है, तब सॉलिड नहीं खाना साहब। ये जितने दुकानदार हैं ना भारत में, वो नौ दस बजे घर आता है और पेट भरकर खाना खाता है चांदी की थाली में, मैंने देखा है। इसीलिए दुकान से आवे और पेट भर खाए, बिल्कुल जहर होने वाला है तुम्हें, तुम, तुम्हें रोग एक सौ एक परसेंट तुम्हें रोग होने वाला है, गारंटीड तुम्हें रोग होने वाला है। सूरज खाए और चंद्रमा पीवे, जब तक सूरज है तब तक खाना खाओ, एक बार अस्त हो गया फिर पीना, पीना मतलब एक कोई सूप पीना हो, दूध, कई लोगों को दूध नहीं पाता, कोई बात नहीं, सूप पी लो भाई। और ना रह सके तो कोई थोड़ा सा केले जैसा, रात को खट्टा फ्रूट नहीं खाना चाहिए, नहीं तो पीत का रोग बढ़ जाएगा साहब। मीठा खाना है, खाना ही है, एक दो केला खा लो, पीत का रोग का शमन कर देगा। ताजू खाए अने वखत सर सुए, बासी नहीं खाना साहब। कम बनाओ, कम बनाओ, ज्यादा ना बनाओ, फेंकना पड़े या दूसरे दिन तक फिर से उसको रिसाइकल, कई लोग रिसाइकल करते हैं, आज का बच गया ना तो कल उसका बना देते हैं। ખમણ ઢોકળા પૂરા ન થાય તો બીજે દિવસે ખમણ ઢોકળા પાછા વઘારી નાખે, એ પાછા એને એની જ આપે. ऐसे रिसाइकल मत करो, ऐसे नहीं होता है। ताज़ा खाना है और समय सर सोना है तो रोग नहीं होगा।